तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के नेतृत्व में राज्य सरकार के चार साल का कार्यकाल पूरा होने पर प्रदेश सरकार की ओर से ग्राम पंचायत परसठट्ठी में गौरव दिवस का आयोजन किया गया। जिले में गौरव दिवस के सफल आयोजन के लिए ग्राम पंचायतों, गोठानों और धान खरीदी केंद्र में गौरव दिवस मनाया गया, जिसमें विधायक प्रतिनिधि हेमंत लक्ष्मीकांता साहू, जिला पंचायत सदस्य कुसुमलता तोषण साहू, सरपंच टोमन साहू की उपस्थिति में किसान गोठान समिति के अध्यक्ष और सदस्य गण, पशुपालक, भूमिहीन मजदूरों, सम्मानित जनप्रतिनिधि, राजीव युवा मितान क्लब के सदस्यों सहित स्थानीय निवासियों को आमंत्रित कर शासन की पिछले चार साल के कार्यकाल में तमाम जो योजनाएं थी उनके अंदर हासिल की गई उपलब्धियों की जानकारी दी गई। इसके साथ ही शासन की प्रमुख योजनाओं की जानकारी भी दी गई।
प्रदेश के मुखिया बघेल जी है सारी काम ला सफलता देवत है।
गौरव दिवस के रूप में आज पूरे प्रदेश में chattishgarh शासन द्वारा चार साल की जो उपलब्धि है, आज जो चार साल हुआ है गौरव दिवस का, उसके रूप में मना रहे हैं। और गौरव इसलिए कि जो हमारे भूपेश बघेल सरकार जी ने सपना देखा था चुनाव के पहले अपने घोषणा पत्र में वादा जो किया था, योजना जो बनाई थी, उस वादा और योजना को चुनाव के पहले लोगों से चाहा, जानकारी लिया और उसको चुनाव के बाद जमीनी रूप में जो उन्होंने वादा किया तो उसको पूरा किया।
chhattisgarh के गरीब किसान के लइका मन ला पढ़े बर इंग्लिश मीडियम में पढ़े बर आत्मानंद स्कूल भी खोले हे, जेमा गरीब किसान के लइका मन ह अंग्रेजी में बोल सके। ऐसे बहुत से योजना लइस जेमे हमर chhattisgarh के आज विकास होवत हे और छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया आज ये शब्द सार्थक होवत हे। और धान के कटोरा कहे जाथे हमर chhattisgarh ला, तो ये भी आज सार्थक हो गए हमार मुखिया के माध्यम से। पहली तो कहे में लगे chhattisgarh धान के कटोरा, लेकिन कहे बस के रह रह गई।
हमारे यहाँ भी शासन के आदेश अनुसार से शासन का मतलब भूपेश बघेल सरकार का चार साल पूर्ण हो गया है, जिसमें गौरव दिवस के रूप में सभी गौठानों में कार्यक्रम करवाना था, जिसमें छाया विधायक लक्ष्मीकांत साहू जी, हेमंत साहू जी, सम्माननीय जिला पंचायत सदस्य कुसुमलता साहू, तोषण साहू जी, हमारे ग्राम के समस्त पंचगण, महिला समूह, सम्मानीय हमारे युवा राजीव युवा मितान के अध्यक्ष, गौठान समिति के अध्यक्ष, पूरे समस्त पदाधिकारी जो गौठान समिति है, राजीव युवा मितान एवं समस्त।